कलस के कॉंट्रोवर्शल रियालिटी शो बिग बॉस में इंदेरों दो जोडियां सुर्खियों में है एक है पारस चापड़ा माहिरा शर्मा और दूसरी है सधात शुकला शेहनास गल हलाके पारस और माहिरा एक दूसरे को सर्फ दोस्त कहते हैं लेकिन दोनों को हर कंडीशन में एक साथ देखा जाता है वहीं शेहनास बहुत बार सधात के लिए अपनी फीलिंग सभी को बता चुकी है इसके उलट पिछले एपिसोड में सधात नी शेहनास से दूर रहने का ऐलान कर दिया है सधार्थ ने ये भी कह दिया कि वो शो के बाद शेहनास से नहीं मिलना चाहते सधार्थ और शेहनास के बीच लगाता लड़ाई जगडा चल रहा है हाल ही में गौतम और फिक कार्देकारियन पर शेहनास के फिलिप होनी के बाद सधार्थ ने ये कह दिया कि वो शेहनाज पर भरोसा नहीं करना चाहते हैं नॉमिनेशन के दरान भी सधार्थ ने अपनी दोस्त आर्थी सिह को बचाया हालकि शेहनाज पहले ही बोल चुकी थी कि सधार्थ आर्थी का सपोर्ट करेंगी इसके बाद शेहनाज को पारस और माहिरा की वो बात याद आगे जो पारस ने माहिरा को बचाया था जब वो शो से बाहर जा सकती थी इसके बाद शेहनाज की आगों में आसु आने लगे शेहनाज को रोता देख माहिरा ने उन्हीं गले लगाया और पारस को भी यही करने को कहा इसके बाद पारस और माहिरा ने शेहनाज को शांत करने के लिए उन्हें प्यार से किस किया शो का एक प्रोमो सामनी आया है जिसमें शेहनाज सधार्ट को ये कहते हुए दिख रही है कि वो सधार्ट से नफरत करती है शेहनाज के इस confession के बाद आरती जाकर शेहनाज से पूछती है कि क्या शेहनाज कोन से कोई समस्या है जब आरती नहीं रुपती और लगातार बोलती रहती है तब शहनाज आरती पर सिंपथी गैन करनी के लिए सारी चीजे करने का आरोप लगा रही है शहनाज ने आरती को यहाँ पर साली भी कह दिया इस प्रोमो में शहनाज पूरी तरह से लड़ाई के मूड में नजर आ रही है पारस छाबडा से सिंपनाज के बारे में बात करते हुए भी शहनाज ने इस बात को सधात को नकली कहते हुए खत्म कर दिया वहीं प्रोमो में ये भी दिख रहा है कि सिधात शेहनास के लिए कह रहे हैं कि वो अपने पैरेंट्स के नहीं हो सकती तो किसी की नहीं हो सकती आगे सिधात ने कहा कि उसके और पेरिंट्स के बीच की बात मैटर नहीं करती लेकिन शेहनास का बेहेवियर बहुत मैटर करता है सिधात और शेहनास के इस नोगजो के बाद शो में क्या त्विस चाता है ये तो एपिसोड देखने के बाद ही सामनी आएगा